बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my dear student, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम तीसरा चैप्टर की ये प्रॉब्लम स्टार्ट कर रहे हैं। पहली प्रॉब्लम में वो कहता है a force of 20 newton, force कितनी है 20 newton, moves a body with an acceleration of 2 metre per square second. एक हमारे पास फोर्स आ गई 20 न्यूटन, दूसरा हमारे पास एक्सेलरेशन है 2 metre per square second. What is the mass, इसका जो है मास क्या होगा। तो ये जो है ये हमारे पास गिवन है, गिवन के बाद हमने जो है मास मालूम करना है। तो हमारे पास हम जानते हैं यूजिंग the formula, वो कौन सा फार्मूला है जो इसको हम मालूम कर सकते हैं। हमारे पास है F is equal to ma। तो मास इधर जो है मल्टीप्लाई हो रहा है और दूसरी तरफ जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो ये आ जाएगा F over m is equal to acceleration. तो आप इस तरह लिख दें ओवर m। अब आपने क्या करना है, सॉरी आपने मैस मालूम करना है। आपने क्या करना है, मैस मालूम करना है। तो ये इधर चला जाएगा, ये इधर, तो ये आपका आ जाएगा mass is equal to F over A। अब आपने क्या करना है, कीमतें दर्ज कर देनी है बाय पुटिंग the values. अब आपके पास मैस आ जाएगा। अब आपके पास फोर्स कितनी थी 20 न्यूटन, आपके पास एक्सेलरेशन कितना था 0.2 मीटर पर स्क्वायर सेकंड। तो इसको जब आप कैंसिल करते हो तो ये 10 आ जाता है। तो आपने मैस लिख देना है 10। अब मैस का यूनिट क्या है, kg। तो kg जब आप लिख दोगे तो ये आपके पास कंप्लीट हो जाएगा और ये आपके पास आंसर है।